नमस्कार दोस्तों, राजस्थान लोक सेवा आयोग अजमेर ने प्रेस नोट जारी किया है दिनांक 25 पाँच 2022 को। विभिन्न भर्तियों को लेकर के डेट फिक्स की गई है, किस डेट को कौन सी एग्जाम होने जा रही है। तो सबसे पहले हम इसकी जो फर्स्ट जो EXAM DATE है वो ground water department, ground water department screening test 2022, junior geographicist, junior hydro geographicist और technical assistant chemistry and technical assistant hydrogeology. ये जो एग्ज़ाम है इसकी EXAM DATE जो है वो फिक्स की गई है 1 अगस्त और 2 अगस्त को इसकी एग्ज़ाम होगी। Agriculture research officers assistant and assistant agriculture research officers screening test 2022 जो एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट की भर्ती है उसकी डेट 27 अगस्त से लेकर के और 30 अगस्त तक इसकी एग्ज़ाम होगी। इसके अलावा जो स्कूल लेक्चरर है अर्थात फर्स्ट ग्रेड जो भर्ती परीक्षा 2022 है, सेकेंडरी एजुकेशन डिपार्टमेंट की जो भर्ती है वो अक्टूबर 2022 के सेकेंड वीक से लेकर के फोर्थ वीक तक एग्ज़ाम प्रस्तावित है, अर्थात उसमें डेट फिक्स नहीं की है, इसमें केवल वीक निर्धारित किया है कि इस वीक से लेकर इस वीक के बीच एग्ज़ाम होगी इसको लेक्चरर की, और बाद में इसकी डेट भी फिक्स कर दी जाएगी सब्जेक्ट वाइज, और जीके का पेपर कब होगा और सब्जेक्ट का पेपर कब होगा। तो दोस्तों सभी तैयारी में लग जाएं, समय बहुत कम रहा है। इसको lecture first grade secondary education department, और ये भी अच्छी बात है कि सबसे पहले जो एग्ज़ाम होने जा रही है वो फर्स्ट ग्रेड की है, जो कि सभी बेरोज़गार अभ्यर्थियों के लिए अच्छी खबर है, क्योंकि जो फर्स्ट ग्रेड की तैयारी कर रहे हैं वो फर्स्ट ग्रेड में ज्वाइनिंग करने के बाद यदि उनका सिलेक्शन हो जाता है तो वो सेकंड ग्रेड में ज्वाइन नहीं करेंगे, उनके लिए सेफ जगह हो जा बच जाएगी। और सेकंड ग्रेड में जिनका सिलेक्शन हो जाएगा वो थर्ड ग्रेड, थर्ड ग्रेड अर्थात रिट में वो एग्ज़ाम देने के बाद यदि पास भी हो जाते हैं तो वो ज्वाइन नहीं करेंगे। तो इसलिए दोस्तों ये पहली बार RPSC ने और सरकार ने दोनों ने ही अच्छा निर्णय लिया है कि भर्ती परीक्षा जो first grade, second grade, first grade, फिर सेकंड ग्रेड, फिर थर्ड ग्रेड भर्ती की जो सिस्टम बनाया है वो सही सिस्टम किया है। इसके अलावा जो स्कूल लेक्चरर जो संस्कृत एजुकेशन डिपार्टमेंट है, संस्कृत एजुकेशन डिपार्टमेंट में जो फर्स्ट ग्रेड भर्ती है वो स्कूल लेक्चरर एग्जाम के बाद होगी। ये पैटर्न भी सही घोषित किया है और ये डेट भी अगर संस्कृत एजुकेशन डिपार्टमेंट की पहले देते तो संस्कृत एजुकेशन डिपार्टमेंट में ज्वाइन करने के बाद यदि उस अभ्यर्थी का सेकेंडरी एजुकेशन डिपार्टमेंट में यदि सिलेक्शन हो जाता फ़र्स्ट ग्रेड में तो वो भी संभावनाएँ अधिक रहती है इस डिपार्टमेंट को छोड़ करके जा करके इसमें ज्वाइन करने की। तो इसमें क्या होता है कि जो बेरोजगार अभ्यर्थी है उनको नुकसान होता है, क्योंकि इसमें जो सेकेंड संस्कृत एजुकेशन डिपार्टमेंट में यदि वह ज्वाइन कर लेता है और उसके बाद में फिर यदि जनरल डिपार्टमेंट की सेकेंडरी एजुकेशन डिपार्टमेंट की भर्ती होती तो वहाँ की पोस्ट वो खाली मान ली जाती, क्योंकि उसने ज्वाइन कर लिया होता है। तो अब की बार ऐसा नहीं होगा, क्योंकि पहले सेकेंडरी एजुकेशन डिपार्टमेंट की एग्ज़ाम हो रही है तो स्वाभाविक है इसका रिजल्ट भी पहले आएगा और इसकी आगे काउंसलिंग वगैरह भी और भर्ती की ज्वाइनिंग वगैरह और जो है वो भी पहले होंगे। तो स्कूल लेक्चर जो संस्कृत एजुकेशन डिपार्टमेंट है उसकी जो भर्ती है, परीक्षा है, वो फिक्स कर दी गई है। तेरह नवंबर से लेकर के पंद्रह नवंबर तक इसकी एग्ज़ाम होगी। और इसके बाद में पाँचवें नंबर पर है सेकेंडरी टीचर अर्थात senior teacher, sorry senior teacher second grade जो एग्ज़ाम है 2022 उसकी जो डेट है जो कि सेकेंडरी एजुकेशन डिपार्टमेंट की भर्ती है वो 17 दिसंबर से लेकर के 24 दिसंबर तक इसकी एग्ज़ाम डेट फिक्स कर दी गई है। इसके अलावा सीनियर टीचर जो सेकंड ग्रेड है, कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम 2022 है इस संस्कृत एजुकेशन डिपार्टमेंट की, उसका जो टाइम टेबल घोषित किया है, डेट फिक्स की है, वो सेकंड वीक ऑफ जनवरी, जनवरी के फर्स्ट वीक में एग्ज़ाम होगी और इसका भी आगे जा कर के इसकी डेट फिक्स कर दी जाएगी भाई किस डेट को कौन से विषय की एग्ज़ाम होने जा रही है। अभी केवल वीक सेकंड वीक घोषित किया है जनवरी 2023 का। तो दोस्तों उक्त परीक्षाओं का विस्तृत कार्यक्रम यथा समय जारी कर दिया जाएगा। विस्तृत कार्यक्रम अर्थात जिनका टाइम टेबल में ये लिखा हुआ है कि सेकंड वीक है, फर्स्ट वीक है, तो उनका जो विस्तृत कार्यक्रम है वो डेट फिक्स करके और विषयवार यथा समय जारी कर दिया जाएगा आरपीएससी के द्वारा। तो दोस्तों वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद, और यदि आप चैनल पर नए हैं तो लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।